1.5 साल की उम्र में ही बुक पढ़ने लगी हैं Raha Kapoor. किताबें साथ में लेकर सोती हैं रणबीर की जूनियर कपूर। मम्मी आलिया से रोजाना सुनती हैं 3-4 कहानी, तो बचपन में ही रीडर बन गई है ऋषि की पोती। बॉलीवुड स्टार किड्स की लिस्ट में नंबर 1 का टैग अब कपूर फैमिली की सबसे छोटी मेंबर यानी कि #रालिया की लिटिल गर्ल Raha Kapoor को मिल चुका है। आखिर राहा को देखने के लिए न सिर्फ फैंस बल्कि पेपराजी के बीच भी जमकर क्रेज देखने को मिलता है। तो राहा भी अपनी क्यूट स्माइल से सबका दिल जीतने में कामयाब रहती हैं। तो अब इन सबके बीच अपनी लाड़ली की एक और खास बात आलिया ने जमाने को बताई है, जिसमें राहा की मम्मा ने खुलासा किया है कि उनकी बेटी को किताबें पढ़ने का बहुत शौक है। जी हाँ, 1.5 साल की उम्र में ही Raha Kapoor बुक पढ़ने लगी हैं। दरअसल हाल ही में Alia Bhatt अपनी बुक लॉन्च के इवेंट में पहुंची थी। आलिया ने कुछ दिन पहले ही अपनी किताब एड फाइंड्स अ होम को लॉन्च किया है। तो वहीं लॉन्च इवेंट के बाद आलिया एक इंटरव्यू का भी हिस्सा बनी, जिसमें उन्होंने बेटी राहा की बुक रीडिंग हैबिट के बारे में बात की। इस दौरान आलिया ने कहा, मैं राहा के लिए हर दिन, हर दोपहर, हर रात एक किताब पढ़ती हूँ। हम एक नहीं, दो नहीं, बल्कि 3 किताबें पढ़ते हैं और कई बार तो 4 किताबें भी पढ़ते हैं। राहा को अपनी किताबें बहुत पसंद हैं। वो अपनी किताबों को गले लगाकर सोती है। वो अपनी किताबों से बेहद प्यार करती है। आलिया ने आगे ये भी कहा कि एक तरह से देखा जाए तो राहा ने मुझे भी किताबों के करीब पहुंचाया है, क्योंकि मैं बचपन में बहुत अच्छी रीडर नहीं थी। वाकई में वो मेरी बहन थी जो बहुत अच्छी रीडर रही हैं। शाहीन अपने बाथरूम में बैठकर देर रात तक हैरी पॉटर की किताबें पढ़ती थी और मुझे याद है कि मेरी माँ और बहन दिन भर मेरे चेहरे पर किताबें घुमाती रहती थी, कहती थी आलिया पढ़ो और पढ़ो। लेकिन मुझे बुक्स पढ़ना पसंद नहीं था। मैं तो अपना ज्यादातर समय खिड़की से बाहर देखने और दिन में सपने देखने में ही बिता देती थी। अब आलिया के इस बयान से साफ है कि वो भले ही वो बचपन में बुक लवर ना रही हूँ, लेकिन उनकी 19 महीने की बेटी जरूर किताबें पढ़ने की शौकीन है। तभी तो अपनी मम्मा से रोजाना 3-4 स्टोरी सुनती है राहा। आपको बता दें कि हाल ही में आलिया ने बेटी के साथ एक फोटो को शेयर किया था, जिसमें वो राहा को बुक पढ़ाती दिख रही थी। इससे पहले रणबीर भी अपनी लाडली को किताब पढ़ाते हुए नजर आए थे। फोटो में बाप बेटी का बॉन्ड भी साफ नजर आ रहा था। गौरतलब है कि आलिया रणबीर संग शादी के 6 महीने बाद ही बेटी राहा की मां बनी थी। 6 नवंबर 2022 को राहा का जन्म हुआ था और अब राहा जल्द ही 2 साल की भी होने वाली है। Bureau report, E24।